जय श्री श्याम दोस्तों, स्वागत है आपका Prachin Dharm Gyaan चैनल में।
अगर आप भी भगवान श्री कृष्ण की तरह सुंदर और गुणी संतान पाना चाहते हैं तो जन्माष्टमी के दिन ये उपाय कर लें जो अभी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगी। दोस्तों, जन्माष्टमी कब है, पूजा विधि क्या है और व्रत कैसे करना है, व्रत का पारण समय कब है और गुणी और सुंदर संतान पाने के लिए इस दिन कौन सा उपाय करना है, ये सब आपको अब मैं बताऊंगी। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। भगवान श्री हरि विष्णु के पूर्ण अवतार भगवान श्री कृष्ण ने भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को पृथ्वी पर जन्म लिया था, तो तब से ही यह पर्व कृष्ण जन्माष्टमी के रूप में मनाया जाता है। और इस साल यह पर्व 6 सितंबर 2023 को भगवान कृष्ण के जन्मदिन के रूप में मनाया जाएगा। कृष्ण जन्माष्टमी के दिन पूरी श्रद्धा भाव से लोग व्रत रखते हैं और इस दिन भगवान श्री कृष्ण के बाल स्वरूप लड्डू गोपाल की पूजा आराधना करते हैं। और हिंदू धर्म में हर माँ चाहती है कि उसके घर में भी भगवान श्री कृष्ण के जैसे सुंदर और गुणी संतान हो, तो भगवान श्री कृष्ण के जैसे सुंदर और गुणी संतान पाने के लिए यह उपाय जन्माष्टमी के दिन अवश्य कर लें, जो अभी मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए उपाय के बारे में बताते हैं। उपाय इस प्रकार करना है। जन्माष्टमी के दिन सुबह नहा धोकर आपने व्रत का संकल्प लेना है और एक चौकी के ऊपर पीले रंग का वस्त्र बिछाकर एक चौकी तैयार कर लें और लड्डू गोपाल को स्नान आदि करवाकर पीले वस्त्र धारण करवाएं और उस पर स्थापित कर लें और पूरे विधि विधान से लड्डू गोपाल की पूजा करें, पीले पुष्प अर्पित करें, पीले रंग का मुकुट पहनाएं, पीले रंग के वस्त्र धारण करवाएं और उसके बाद पीले रंग की मिठाई का भोग लगाएं। और फिर पति पत्नी साथ में बैठकर भगवान लड्डू गोपाल के सामने 108 बार इस मंत्र का जाप करें। तो मंत्र इस प्रकार है: सर्व धर्मान् परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहं तवा सर्व पापेभ्यः मोक्षयिष्यामि मा शुचः। इस मंत्र का 108 बार जप करने से आपके घर में भी भगवान श्री कृष्ण के जैसे सुंदर और गुणी संतान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार बुध और गुरु ग्रह को संतान का कारक ग्रह माना जाता है, लेकिन जिन लोगों की कुंडली में बुध और गुरु ग्रह कमजोर होते हैं, ऐसे व्यक्तियों को संतान प्राप्ति में दिक्कतें और बाधाओं का सामना करना पड़ता है। तो जिन लोगों को संतान प्राप्ति में बाधाओं का सामना करना पड़ रहा है, ऐसे पति पत्नी को मिलकर जन्माष्टमी के दिन तुलसी की माला से santan gopal mantra का 108 बार जप करना चाहिए। तो मंत्र इस प्रकार है: ओम देवकी सुत गोविंदम वासुदेव जगतपतये देहि में तनयम कृष्ण तवामह्यम शरणम गतः। इस मंत्र का 108 बार विधि विधान से जाप करने से और पूजा आराधना करने से आपके घर में भी भगवान श्री कृष्ण की तरह ही सुंदर और गुणी संतान की प्राप्ति होगी। और इसके साथ ही कृष्ण जन्माष्टमी के दिन एक खीरा लाना है जो डाली के सहित हो और उसे भगवान श्री कृष्ण के पूजन में अवश्य रखें और पूजन करने के बाद इस खीरे का इस्तेमाल गर्भवती स्त्री को करवाएं। इससे गुणी और सुंदर संतान की प्राप्ति होगी। और इसके साथ ही इस दिन भगवान श्री कृष्ण के प्रिय मक्खन और मिश्री का भोग लगाएं और भोग लगाने के बाद मक्खन और मिश्री का भोग गर्भवती स्त्री को भी अवश्य खिलाएं और भगवान श्री कृष्ण और माता देवकी के सामने सुंदर और गुणी संतान के लिए प्रार्थना करें। इन उपायों को करने से भगवान श्री कृष्ण प्रसन्न हो जाएंगे और उनकी कृपा से आपके घर में भी सुंदर और गुणी संतान की प्राप्ति होगी। तो चलिए अब आपको बताते हैं कृष्ण जन्माष्टमी का व्रत कब है और कब व्रत का पालन करना है। तो भाद्रपद कृष्ण पक्ष जन्माष्टमी तिथि 6 सितंबर दोपहर तीन बजकर सैंतीस मिनट से शुरू हो जाएगी और 7 सितंबर शाम चार बजकर चौदह मिनट तक रहेगी। और रोहिणी नक्षत्र 6 सितंबर सुबह नौ बजकर बीस मिनट से शुरू होकर 7 सितंबर सुबह दस बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। तो ऐसे में गृहस्थ जीवन के लोगों को 6 सितंबर को ही व्रत करना शुभ रहेगा और पूजा का शुभ मुहूर्त 6 सितंबर मध्य रात्रि ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से लेकर बारह बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। और व्रत के पारण का समय 7 सितंबर मध्य रात्रि बारह बजकर बयालीस मिनट पर रहेगा। इस समय पर व्रत का पारण अवश्य कर लें। तो ये थी कृष्ण जन्माष्टमी से जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी। इस दिन क्या उपाय करने से सुंदर संतान की प्राप्ति होगी। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।